अगर आप अपने बच्चों का रिकॉर्ड रखने के लिए उनकी फ़ोटोज़ को पीडीएफ में कन्वर्ट करते हैं, लेकिन पीडीएफ इतनी अट्रैक्टिव नहीं होती, इतना इंटरेस्टिंग लुक नहीं होता है, तो आप अपने बच्चों की पीडीएफ को FLIPBOOK में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं ताकि देखने पर वो आपको अट्रैक्टिव लगे। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, मैंने अपनी क्लास वन के लिए एक ई मैगज़ीन तैयार किया था जिसमें मैंने अपनी बच्चों की फ़ोटोज़ को पीडीएफ में कन्वर्ट करने के बाद उन्हें एक FLIPBOOK में कन्वर्ट किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कितना सुंदर लग रहा है। सबसे पहले तो अगर हम इसका बैकग्राउंड की बात करें तो बैकग्राउंड कितना सुंदर लग रहा है। इसके बाद हम देखते हैं, आप इसको ऐसे बुक की तरफ फ्लिप कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखने से ही कितना सुंदर लग रहा है। आप इसमें कितने भी फ़ोटोज़ डाल सकते हैं और उन फ़ोटोज़ को पीडीएफ में कन्वर्ट करके आप ऐसी ही एक FLIPBOOK बना सकते हैं। ये देखिएगा। तो अगर आप भी इस तरह की FLIPBOOK बनाना चाहते हैं तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। मैं आज आपको बताती हूँ कि कैसे आप पीडीएफ को कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू अ FLIPBOOK। सबसे अच्छी बात है, इसके लिए आपको अलग से कोई भी ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आपको गूगल सर्च पर जाना है और वहाँ पर flip H T M L five dot com आपको टाइप करना है और उस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपको सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखेंगे कि ऑलरेडी मैंने इसमें लॉगिन किया हुआ है। आप यहाँ पर जाकर लॉगिन कर लीजिएगा और लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा मेक अ फ्लिपिंग बुक। आप जैसे ही ग्रीन कलर के इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, अपलोड पीडीएफ। आप यहाँ पर जाएंगे और कोई भी पीडीएफ अपलोड करेंगे। मैं यहाँ पर क्लिक करती हूँ, अपलोड पीडीएफ, फाइल्स में गए और फाइल में जाने के बाद मैं यहाँ पर फाइल मैनेजर में जाती हूँ। फाइल मैनेजर में मैंने पीडीएफओ में पीडीएफ सेव कर रखी है। यहाँ पे मैंने गेम्स इन ओलंपिक ये वाली हम पीडीएफ ले लेते हैं। ये मैंने बच्चों को ओलंपिक में कौन-कौन से गेम्स होते हैं उनको बताने के लिए पीडीएफ बनाया था। तो यहाँ पर हम ये वाली पीडीएफ ले लेते हैं। It will take some time to upload. अगर आपका नेटवर्क अच्छा है तो ये जल्दी अपलोड हो जाएगा।
हंड्रेड परसेंट अपलोड होने के बाद आप इसको देख सकते हो कि ये FLIPBOOK में कन्वर्ट हो चुका है। अब ये बुक के पेजेस की तरह आप इसको फ्लिप कर सकते हैं। अब अगर आपको इसको एडिट करना है तो आप यहाँ पर इसको एडिट भी कर सकते हैं। सबसे ऊपर आप देखेंगे टाइटल, यहाँ पर आप अपनी FLIPBOOK का टाइटल दे सकते हैं। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, कोई भी कीवर्ड आप डाल सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आप अप्लाई पर जाइएगा और इसको अप्लाई कर दीजिएगा। उसके बाद हम सेकंड ऑप्शन देखते हैं टेम्पलेट्स। टेम्पलेट्स पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टेम्पलेट्स मिलेंगे। कोई भी टेम्पलेट्स आप इसमें चूज़ करके आप अपनी FLIPBOOK में डाल सकते हैं। ये हमने पॉपुलर वाला ले लिया है और हम इसको क्या करेंगे, अप्लाई कर देंगे। हो गया है। अब दोबारा से हमें अगर इसका हमें बैकग्राउंड चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, स्टाइलिंग पे जाएंगे। स्टाइलिंग भी यहाँ पे आपको अलग-अलग थीम्स दिखाई देंगी, सिस्टम थीम्स। यहाँ पे आपको डिज़ाइंस दिखाई देंगे तो हम थीम पर जाएंगे और डायनामिक सीन्स पर जाएंगे। यहाँ पर हम देखेंगे बहुत सारी थीम्स हमें दिखाई दे रही है। हम ये थीम चूज़ कर लेते हैं और इसको अप्लाई कर देते हैं। हमने जब इसको अप्लाई किया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बैकग्राउंड में पीछे आपको सेम थीम अप्लाई हो चुकी है। ये देखिएगा। अब मेरी फ़ोटोज़ का साइज़ थोड़ा बड़ा है इसलिए पीछे वाला जो बैकग्राउंड है वो कम दिखाई दे रहा है। आप अपनी फ़ोटोज़ को जो भी आप पीडीएफ बनाएंगे उसको क्रॉप करके डाल सकते हैं। हम दोबारा से एडिट ऑप्शन में जाएंगे, स्टाइलिंग में जाएंगे, हम बबल्स वाला थीम ले लेते हैं और इसको अप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे लास्ट में जो बैकग्राउंड में है वो बबल आ गई हमारी थीम पे। तो ऐसे ही आप इसको अपनी FLIPBOOK को अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग उसको थीम्स दे सकते हैं और यहाँ पर आप इसमें की एडवांस सेटिंग कर सकते हैं। आपके कितने पेजेस लेने हैं, उसको जूम करना है, क्या करना है, कौन सा पेज आपको यहाँ पे डिलीट करना है, कौन से पेज पे आपको बुक मार्क लगाना है, तो ये सब एडवांस सेटिंग आप यहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी कोई भी पीडीएफ को एक अट्रैक्टिव और इंटरेस्टिंग प्रेजेंटेशन उसका तैयार कर सकते हैं और अपनी पीडीएफ से FLIPBOOK बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। श्योर सक्सेस विद KP। मिलते हैं एक नई वीडियो में। Till then bye bye, tata, take care.